Hello friends, welcome to my new video. इस वीडियो में मैं आपको Realme Watch 2 Pro का एक overview देने वाला हूं और इसके 5 हिडन फीचर्स भी बताने वाला हूं। इसमें से कुछ फीचर्स शायद से आपको पता हो, बट मैं वीडियो हिडन फीचर्स के लिए नहीं बना रहा हूं। ये वीडियो सिर्फ इसीलिए है क्योंकि मुझे एक भाई ने कमेंट किया है कि मुझे वॉच लेनी है, सो इसके ऊपर एक वीडियो बना दो। इसीलिए मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि उसे एक आइडिया लग जाए कि ये वॉच एग्जैक्टली कैसे है। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए। मेरा नाम है Vivek Kshirsagar and you are watching Techno Prism. Let's jump into the video. Firstly दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं इसका बिल्ट एंड डिज़ाइन भी आपको एक लुक दे दूंगा, क्योंकि मेरे एक कमेंट आए हैं जिसमें एक भाई ने बताया कि मुझे ये वॉच देखनी है, सो इसके लिए मैं एक वीडियो बना रहा हूँ एंड कुछ फीचर्स भी आपको बताऊंगा जो हिडन फीचर्स एंड एक टिप ये है वो आपको बताने वाला हूँ। सो दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए, बिना स्किप कीजिए, क्योंकि वीडियो वैसे भी शॉर्ट होने वाली है, सो आपको ज़्यादा देर नहीं लगने वाली। सो ये है कुछ इसकी बिल्ट एंड डिज़ाइन। पीछे कुछ सेंसर्स मिल जाते, मैग्नेटिक चार्जिंग डॉट्स मिल जाते हैं। इसकी चार्जिंग स्पीड भी मैंने वीडियो बनाई है, आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा उस वीडियो से कि इसकी चार्जिंग स्पीड कैसी है। सो बात करते हैं इसकी फर्स्ट फीचर की। तो इसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि इसकी जो हम अभी इसमें बंद कर देते हैं इसको, एंड then जब ये ऑफ हो जाता है जैसे कि अभी, फिर इसके बाद हम इसे टच करके भी ऑन कर सकते हैं। और इसकी एक बात बताता हूँ दोस्तों, यही फीचर की बात है कि इसमें हम जब भी कोई टच करते हैं, सो नॉर्मली जब हम इसे ऑफ कर देते हैं, सो अभी हम 5 सेकंड के अंदर अंदर अगर इसे टच करते हैं तो ये ऑन हो जाएगा। बट अगर हम इसे ऑफ कर देते हैं एंड 5 सेकंड के बाद टच करते हैं तो ऑन नहीं होता दोस्तों। जैसे कि देखिए, अभी मैंने ऑन कर दिया, फिर से मैंने इसे ऑफ कर दिया, 1 2 3 4 5 6। ये देखिए दोस्तों, अभी अगर मैं इसे टच करूंगा तो फिर ये ऑन नहीं होगी। ये 5 सेकेंड के अंदर अंदर अगर आप इसे टच करते हो तो ये ऑन हो जाती है। सो ये था हमारा फर्स्ट फीचर। बढ़ते हैं अगले फीचर की तरफ, दो सेकेंड फीचर है। सो दोस्तों, जो हम अभी देखते हैं इसके कैमरा शटर की, जैसे आपको पता ही है इस वॉच में कैमरा शटर भी आता है। ये देखिए कुछ इस तरह से जो हम सेल्फीज या फिर कुछ क्लिक कर रहे हैं फोटोज़, तो हम इसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। बट इसका और एक यूज़ है दोस्तों, अगर आप इसे क्लिक करते हो सो इसमें आपको एक कैमरा का जो बटन होता है वो नहीं ऑन होता दोस्तों। इससे सिर्फ अपना जो अपना वॉल्यूम कीज होती है वो वॉल्यूम माइनस की का बटन इसमें अटैच किया गया होता है। जैसे आप इस पर ऐसे क्लिक करते हो सो आपके जो वॉल्यूम है वो माइनस होना शुरू हो जाता है। तो अगर आपको अपना वॉल्यूम कम करना है तो आप उसके लिए भी इसका यूज़ कर सकते हो, अगर आपका कैमरा ऑफ है तो। अभी मेरा कैमरा ऑन है, अगर मैं इसे क्लिक कर दूँ तो वीडियो सीधा पॉज हो जाएगा। सो इसका यूज़ अब आप तभी कर पाओगे जब आपका कैमरा ऑफ होगा। सो ये था हमारा सेकंड फीचर। बढ़ते हैं अगले फीचर की तरफ। सो दोस्तों, अगला फीचर है हमारा, जैसे मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि हमारा जो अलार्म है उसमें मैक्सिमम हम कितने अलार्म लगा सकते हो। सो ये देखिए दोस्तों, 1 2 3, 4 and 5 alarm. Maximum इसमें सिर्फ 5 अलार्म आप लगा सकते हो दोस्तों। जैसे आपको प्रूफ के साथ बता देता हूँ, ये देखिए मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ फिर भी आप कुछ नहीं हो रहा दोस्तों। मैक्सिमम आप 5 अलार्म्स लगा सकते हो, वो भी सिर्फ वाइब्रेशन के थ्रू आपको रिमाइंड कर देगा। इसमें कोई भी स्पीकर नहीं लगा हुआ एंड माइक भी नहीं लगा हुआ दोस्तों। सो मैक्सिमम 5 अलार्म आप लगा सकते हो। सो बढ़ते हैं अपने अगले फीचर्स की तरफ, जो फोर्थ फीचर है दोस्तों। ये देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें Realme link का भी एक ऑप्शन है, जिसमें आप अपने जो भी डिवाइसेस अपने ऐप से कनेक्टेड है उस डिवाइसेस को सीधे अपने वॉच से कंट्रोल कर सकते हो, जो बहुत ही अच्छा फीचर बन जाता है एक ऐसे इंसान के लिए जो अपना बार बार मोबाइल नहीं निकालना चाहता। इसके लिए अगर आपका कोई वॉच है, अगर इसमें आपको ये आ जाता है तो आप उससे कंट्रोल कर सकते हो। एंड अगर आपका कोई लाइट है तो वो आप कंट्रोल कर सकते हो सिर्फ बैठे बैठे अपने वॉच से। सो एक अच्छा फीचर बन जाता है। सो बढ़ते हैं अपने लास्ट फीचर की तरफ दोस्तों, जो फिफ्थ फीचर है ये स्टॉप वॉच के बारे में। जब भी आप स्टॉप वॉच ऑन करते हो, ये देखिए मैंने स्टार्ट कर दिया स्टॉप वॉच, तो ये जो स्टॉप वॉच स्टार्ट होने के बाद दोस्तों ये स्क्रीन कोई भी टाइमिंग के बाद बंद नहीं होती दोस्तों। चाहिए 24 आवर्स की इसकी मैक्सिमम लिमिट है स्टॉप वॉच की, ये 24 आवर्स तक भी चलता रहेगा फिर भी ये स्टॉप नहीं होगा। एंड इसकी स्क्रीन जो है वो ऑफ नहीं होने वाली। सो ये एक अच्छा फीचर बन जाता है। अगर आप कोई भी बाहर जाते हो, अपना स्टॉप वॉच लगाते हो, रनिंग करते हो, सो आपको राइज टू वेक होने में भी थोड़ा वक्त लगता है, 1 या फिर 2 सेकंड का। सो उसके लिए भी वेट करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ अपना ऑन ही रहेगा वॉच, आप सिर्फ देख सकते हो। और इसमें आपको एक लैप का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये देखिए अगर आप इस पर क्लिक करते तो आपने एक लैप कर लिया, वो भी कितने सेकंड में, इसकी सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। सो दोस्तों कुछ ऐसी थी हमारी वीडियो। बढ़ते हैं एक्स्ट्रा की तरफ। सो कुछ इस तरह से थे इसके कुछ हिडन फीचर्स एंड इसका एक ओवरव्यू जो मैंने आपको दिखा दिया है कि वॉच एग्जैक्टली कैसी है, इसकी बिल्ड क्वालिटी एंड सब मैंने जो फीचर्स आपको बताए हैं जिसमें भी कुछ डिस्प्ले क्वालिटी एंड ये भी फीचर्स मैंने इसमें ऐड कर दिए ताकि एक आपको ओवरव्यू आ जाए कि वॉच आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। सो ये वॉच ओवरऑल अच्छी परफॉर्म करती है, इसका UI भी बहुत अच्छा है दोस्तों। एंड इसमें हिडन फीचर्स के हिसाब से, एक्चुअली हिडन फीचर्स नहीं है, जस्ट एक मैंने आपको कैलकुलेट करके बता दिया है कि इसमें आपको एग्जैक्टली क्या क्या करने को मिलता है, किन किन टाइमिंग में एंड किन किन सिचुएशंस में। सो कुछ ऐसा था हमारा ओवरव्यू वॉच का। अगर आपको इसी तरह की वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आ जाए आप तक। एंड सो दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। एंड आपको कोई भी डॉक्यूमेंटेशन की या फिर कोई भी फोटोज पिक्चर्स जो यूट्यूब पे कॉपीराइट इशू आ सकता है, आप मेरे Telegram चैनल पे देख सकते हो। एंड इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।